सोचा था देहात में जाकर खूब पढ़ेंगे, एकाग्रचित होकर पढ़ाई होगी, लेकिन वीर को अनुभव नहीं था कि किस प्रकार जमींदार के घर में बातें होती हैं। वहां जाकर मनोरंजन के साधन, दिन रात शिकार खेलना, कुश्ती लड़ कुश्ती देखना, चेस खेलना, तमाम तरह के स्वागत में उलझे रहना, अंडे मंगवाकर कमरे के अंदर खुद बनाकर खाना इत्यादि तमाम कार्यों में दिन कट जाता था। और धीरे धीरे कट रही थी दुर्गा पूजा की छुट्टियां। और एक दिन ईश्वरी अपने माता से बात कर रहा था। रात दस साढ़े दस दस बज गए थे। वीर को नींद आ रही थी और ऐसी दशा में बिस्तर लगाने वाला नौकर महरा आने में देर करता है, तो वीर ने उस नौकर को बड़ी तेज से डांटा। और आप इस दृश्य से ये समझ सकते हैं किस प्रकार वीर के वीर को नशा चढ़ रहा है। और एक दिन और एक घटना घटी। ईश्वरी कहीं दावत पर गया था किसी दूसरे निमंत्रण में, और शाम को लैंप नहीं जला था। सामने दिया सलाई है, लैंप जला लीजिए। नहीं, कुंवर साहब हैं, लैंप कैसे जलाएंगे, इज्जत की बात है। वीर ने लैंप नहीं जलाया और इसी समय दिख गए रियासत अली, और रियासत अली को जबरदस्त डांट लगाई। मौका भी अच्छा था, स्टेशन पर रियासत अली ने ही तमाम प्रश्न वीर के बारे में किए थे। खैर, वो बदला लेने का उद्देश्य यहाँ ऐसा कुछ नहीं बताया गया है, पर मुझे ऐसा महसूस हुआ, मैं आपसे शेयर किया। आप बहुत अच्छी तरह से इसको सुनते रहें। इसी बीच एक और भी बात है कि जमींदार के घर में, माने ईश्वरी के घर में वहां एक व्यक्ति आता था रोज शाम को, ठाकुर। वह भी गांधी जी का कुंवर माने भक्त था और बड़ा ही मनचला आदमी था। वह भी वीर वीर के बारे में जब जाना कि ये गांधी जी के चेले हैं तो उनसे बड़ा उसका लगाव और साथ बैठ गया। तो वह आता था। एक दिन पैर दबाते हुए उसने बहुत सारी उनसे बातें की और बातों ही बातों में उसने ये बात भी रखी कि आप मुझे अपने यहाँ नौकरी क्यों नहीं दे देते, अपनी रियासत में नौकरी क्यों नहीं दे देते। तो वीर ने उसको बताया कि अभी तो मेरे बस में कुछ भी नहीं है, अभी मेरे पिता सब कुछ देखते हैं, जिस दिन मैं अख्तियार में आऊंगा उस दिन मैं तुम्हें अपने गाड़ी का ड्राइवर रख लूंगा।
मनचला ठाकुर इसी खुशी में निकलता है और दो जगह भी कर लेता है। रास्ते में उसको जब उसके कर्जा देने वाले लोग, कर्जा देने वाला व्यक्ति मिलता है तो वह उससे भी झगड़ लेता है कि तुम घबराओ नहीं, तुम क्या समझते हो मुझे, मैं जल्द ही तुम्हारा कर्जा चुका दूंगा। और घर पहुंचा तो अपनी पत्नी से भी लड़ाई कर लिया, उसको भी मारा पीटा खुशी में कि उसको नौकरी मिलेगी। और फिर इस तरह से छुट्टियां बीतने लगती हैं, बीतती रहती हैं। कहानी के अगले हिस्से में हम पहुंचते हैं और छुट्टी बीत चुकी होती है। अब गांव के लोग और तमाम लोग ईश्वरी और वीर को स्टेशन पर छोड़ने आते हैं, नौकर चाकर भी आते हैं। वीर को लगता है कि अगर उसके पास पैसे होते तो इनको के तौर पर वो बहुत सारे पैसे इन सबको इनाम के स्वरूप देता। लेकिन एक फर्क है, आया सेकंड क्लास में बैठकर था, पर जाते समय उसे जनरल कंपार्टमेंट में मौका मिलता है जाने का। पैसे की कमी इसका कारण नहीं है, क्योंकि ईश्वरी के घर वाले काफ़ी पैसे से लबालब है। मुख्य बात है कि उनको रिजर्वेशन नहीं मिला और अगर आज वो नहीं जाते हैं तो हॉस्टल और पढ़ाई में उनकी बहुत हानि होगी। हॉस्टल पहुंचने में छुट्टी के बीत जाने के बाद अपने समय के साथ वो नहीं पहुंच पाएंगे। इन सब कारणों से आज ही की ट्रेन में जाना था और उन्होंने जनरल कंपार्टमेंट में सफर करना करने के लिए वे राजी हो गए। शुरू तमाम भीड़ थी उसमें और इसी बीच में लगभग महीने भर दुर्गा पूजा की छुट्टी भर जमींदारी के नशे में चूर वीर भी उसी ट्रेन में सफर उसी कंपार्टमेंट में करा था और तमाम रईसी वो पिछले एक महीने उसने अपने ऊपर तमाम रईसी वह किया था। और अब वह कंपार्टमेंट में कलकत्ता आ रहे एक मुसाफिर था और उस मुसाफिर ने गर्मी के कारण बार बार ट्रेन कंपार्टमेंट के गेट पर आता था। इस कारण से किस किसी भी तरह से हो, इस कारण से उसके बैग से ईश्वरी वीर को दो बार घसड़न लग गई, एक दो बार घसड़न लगी और वीर ने आओ देखा न ताओ और उसको दो तमाचे जड़ दिए।
और जब तमाचे जड़े तो पूरा कंपार्टमेंट उसका विरोध भी करने लगा। लेकिन कहानी का उद्देश्य क्या है और कहानी कहां पहुंच रही है? वीर ने ऐसा क्यों किया? वीर ने नशे में ऐसा किया। किस चीज का नशा? ये कोई ड्रग्स, अफीम, दारू, गांजा, बीड़ी, सिगरेट, भांग, इन सब का नशा नहीं है। यह नशा है पैसे का नशा, जो उसे बहुत जल्द चढ़ा था। और यही इस कहानी का मूल विषय बिंदु भी है। अब हम लोग कहानी के कुछ मुख्य बातों पर अपना ध्यान आकर्षित करेंगे। हाँ, एक बात और कि जब वीर ने उसको दो तमाचे जड़े तो ईश्वरी ने विरोध करते हुए कहा कि what an idiot you are Veer. यही एक जगह है जहां पर वीर का नाम लिया गया है। इसके अलावा नशा कहानी आत्मकथा शैली में लिखी हुई कहानी है, जहां पर आप पढ़ेंगे तो आप बार बार मैं पाएंगे। इसको आत्मकथा शैली में कहा जाता है। यहां मैं यानी वीर है और वीर में कथाकार स्वयं को जिंदा रखा हुआ है। आप इस बात का ध्यान रखें। तो।